जान के बाद अब नौकरी पर कोरोना की मार। कोरोना वायरस के दौर में बढ़ी बेरोजगारी। अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक संगठन की रिपोर्ट ने बढ़ाई चिंता। दुनिया भर में जून तक 30 करोड़ लोगों की जा सकती है नौकरी। 8.4% से बढ़कर 23% हो गई बेरोजगारी दर। कोरोना की मार से पूरी दुनिया में लाखों लोग अपनी जान गंवा चुके हैं और अब इस संकट की मार आर्थिक मोर्चों पर भी पड़ रही है। कोरोना के बढ़ते मामलों के साथ ही लगातार किसी न किसी क्षेत्र से कर्मचारियों को बिना वेतन के छुट्टी देने, नौकरियों से निकालने के साथ वेतन में भारी कटौती की खबरें आ रही हैं। Lockdown की वजह से मॉल्स, रेस्टोरेंट, होटल सब बंद हैं और फैक्ट्रियां, कारखाने भी ठप पड़े हैं। ऐसे में हर कोई इसी डर के साए में जी रहा है कि ना जाने कब उसकी नौकरी चली जाए। वहीं इसी बीच जारी हुई संयुक्त राष्ट्र की श्रम इकाई अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक संगठन की ताजा रिपोर्ट लोगों की परेशानी और बढ़ा रही है। संगठन ने कोरोना वायरस की वजह से बड़ी संख्या में बेरोजगारी बढ़ने का अनुमान लगाया है। रिपोर्ट की माने तो आने वाले अप्रैल से जून के दौरान महज 3 महीने में ही करीब 30 करोड़ लोग से ज्यादा लोगों की पूर्णकालिक नौकरियां समाप्त हो सकती हैं। आपको बता दें कि संगठन ने पिछले पूर्वानुमान में कहा था कि इस महामारी के कारण जून तिमाही में हर सप्ताह औसतन 48 घंटे की कार्यावधि वाले 19.5 करोड़ पूर्णकालिक नौकरियों का नुकसान हो सकता है। संगठन ने कहा कि महामारी पर काबू पाने के लिए दुनिया भर में Lockdown के बढ़ाए जाने से उसे अनुमान में संशोधन करना पड़ा है। वहीं अगर भारत की बात करें तो देश भर में फैले कोरोना महामारी और उसके चलते Lockdown से बेरोजगारी दर बढ़कर 23.4% तक पहुंच गई है। CMIE की रिपोर्ट के अनुसार Lockdown से शहरी बेरोजगारी दर 30.9% तक बढ़ सकती है। हालांकि कुल बेरोजगारी 23.4% तक बढ़ने का अनुमान है। ये रिपोर्ट देश की अर्थव्यवस्था पर कोरोना के बुरे प्रभाव को दर्शाती है। Centre for monitoring Indian economy का अनुमान है कि बेरोजगारी दर मार्च महीने के मध्य के 8.4% से बढ़कर 23% हो गई है। CMIE के आंकड़े के अनुसार शहरी क्षेत्र में बेरोजगारी दर 15 मार्च 2020 को 8.21% थी। ये 22 मार्च 2020 को 8.66% पर आ गई और फिर 24 मार्च को Lockdown की घोषणा के बाद इसमें जबरदस्त तेजी आई। एक और कोरोना की मार से लोगों का हाल बेहाल, तो दूसरी ओर अब नौकरियां जाने का संकट लोगों के सिर पर मंडरा रहा है। इतना ही नहीं, कोरोना और Lockdown की वजह से आने वाले वक्त में बेरोजगारी का वास्तविक दायरा और भी अधिक हो सकता है। Bureau report, Punjab Kesari TV.